Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम जो आने वाला एग्जाम है high court R O ARO और UPPCS RO ARO दोनों के लिए हिस्ट्री पढ़ेंगे, अच्छे से पूरा कवर करेंगे। GS WORLD का जो टेस्ट सीरीज़ है उससे हम करेंगे ये कवर। तो ये पहला पार्ट होगा, इसके बाद दूसरा पार्ट आएगा। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सिंधु घाटी सभ्यता का नामकरण किसने किया था? तो इनका नाम था John Marshall, sir John Marshall, option होगा बी। और ये जो सर जॉन मार्शल थे ये 1902 से लेके 1928 तक भारत के पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के महानिदेशक थे और इन्हीं की निगरानी में हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की खुदा-, खुदाई हुई थी। नेक्स्ट है, प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से कौन सी लिपि दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी? तो ये थी खरोष्ठी लिपि, ऑप्शन होगा डी। और खरोष्ठी लिपि को पढ़ने का श्रेय किसे दिया जाता है? जेम्स प्रिंसेप को, जेम्स प्रिंसेप। प्रयाग प्रशस्ति किससे संबंधित है? तो प्रयाग प्रशस्ति जो है समुद्रगुप्त से संबंधित है और ये प्रयागराज में स्थित है। इसमें जो वर्णन किया गया है ये कई चीज़ों का वर्णन किया गया है, जैसे समुद्रगुप्त ने किन किन देशों को विजय प्राप्त की और इसे लिखा किसने था, तो इनके दरबारी कवि हरिशरण ने। इसमें दो लोगों के और नाम मिलते हैं, बीरबल और जहांगीर। पहले ये कौशाम्बी में स्थित था, अकबर के समय में इसे इलाहाबाद लाया गया यानी प्रयागराज, और इसमें बीरबल और जहांगीर का भी उल्लेख किया गया, इसके साथ ही समुद्रगुप्त का भी इसमें उल्लेख है। नेक्स्ट है, फैजाबाद जिले का नाम अयोध्या कर दिया गया, अ, कर दिया गया है, जो कि कौशल महाजनपद की राजधानी थी। कौशल का उल्लेख मिलता है, कौशल का उल्लेख कहाँ मिलता है? शतपथ ब्राह्मण में, ऑप्शन होगा ए। महाजनपद काल में कौशल एक महाजनपद था और इसके उत्तरी कौशल की राजधानी थी साकेत यानी अयोध्या और दक्षिणी कौशल की राजधानी थी श्रावस्ती। भारत में पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ मिलते हैं? तो पशुपालन के साक्ष्य मिलते हैं बागोर राजस्थान में, ऑप्शन होगा बी। और ये बागोर कहाँ स्थित है? राजस्थान में। कब ये साक्ष्य पाए गए? तो 5000 ईसा पूर्व के लग-, लगभग के ये साक्ष्य हैं। और सांभर झील के आसपास बहुत सारे, ए, पौधे लगाए जाते थे, ऐसा भी साक्ष्य प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट है, प्राचीन भारत के संदर्भ में निम्न नदी घाटी व उससे संबंधित क्षेत्र को सन-, सुमेलित कीजिए। एक तरफ नदी दी हुई है, दूसरी तरफ संबंधित क्षेत्र। नर्मदा ग-, अ, नदी घाटी जो है ये माहेश्वर इससे संबंधित है, माहेश्वर तीर्थ स्थल। और सिंधु नदी से संबंधित है कौन सा? मोहनजोदड़ो। फिर गोदावरी से संबंधित है निसावा, नेवासा और चंबल नदी से मेतवा। तो यहाँ ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? 4 3 2 1 ऑप्शन ए। निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। एक तरफ ऋग्वेद की नदियाँ दी हैं, दूसरी तरफ उनके आधुनिक नाम। सदा नीरा बोलते थे गंडक नदी को, दुष्दती बोलते थे घाघरा नदी को, बिपाशा बोलते थे व्यास नदी को, वितस्ता झेलम को। तो यहाँ ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? 2 1 3 4, ऑप्शन होगा ए। नेक्स्ट है, सूची 1 को 2 से सुमेलित करना है। एक तरफ कुछ संवत दी हैं, दूसरी तरफ ये कब कब थे ये संवत। विक्रम संवत था 58 ईसा पूर्व में, शक संवत 78 ईस्वी में, गुप्त संवत था 319 से 320 ईस्वी में, फिर कली संवत कब था? कली संवत था 3102 ईसा पूर्व में। तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? ऑप्शन होगा डी, 4 3 1 2, ऑप्शन डी।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी ब्रह्म कौन सी ब्रह्मवादिनी थी जिसने कुछ वेद मंत्रों की रचना की? तो इनका नाम था लोपामुद्रा। इसके अलावा अपाला, घोषा, सिक्ता, विश्वारा, निवावरी, इन लोगों ने भी वेद मंत्रों की रचना की। इससे पता चलता है ऋग्वैदिक काल में महिलाओं की महिलाओं को शिक्षा का अधिकार प्राप्त था। तो इसमें से लोपामुद्रा ने वेद मंत्रों की रचना की थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, सूची वन टू दी है। नामदेव, इनका जो व्यवसाय था ये क्या था, किस व्यवसाय से संबंधित है, किस परिवार में इनका जन्म हुआ था? तो ये दर्जी थे। कबीर कबीर थे जुलाहा, और रविदास क्या थे, मोची, सेना नाई। तो यहाँ ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? ऑप्शन होगा B three two four one. Next है, सिंधु घाटी सभ्यता में पाए गए पशुपति मोहरों में निम्न में से कौन सा जानवर चित्रित नहीं है? तो यहाँ पर एक मुहर पाई गई है जिसमें एक योगी की तरह एक पुरुष बैठा है पद्मासन में, और उसके चारों तरफ हाथी, बाघ, गैंडा और भैंसा है। हाथी है, बाघ है, गैंडा है और भैंसा है, और उसके पैर के पास दो हिरण है। तो इसमें से कौन सा उसमें नहीं है? बैल नहीं है उसमें। तो ऑप्शन होगा यहाँ पर सी। नेक्स्ट है, धर्मत का युद्ध निम्न में से किन किन के बीच लड़ा गया था? तो धर्मत का युद्ध जो था ये शाहजहाँ की मृत्यु के बाद उत्तराधिकार की एक लड़ाई थी जो कि लड़ी गई थी औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच में। औरंगजेब की तरफ कौन था? तो औरंगजेब की तरफ मुराद भी शामिल था जो इसका भाई था, और इसके अलावा दारा शिकोह की तरफ एक महाराजा थे जसवंत सिंह और कासिम खां। तो ये मेनली लड़ाई हुई थी औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच में। नेक्स्ट है, शाहजहाँ के बल्ख अभियान का उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य था खैबर दर्रे के आसपास रहने वाली विद्रोही कबीलों का पर नियंत्रण करना। तो ये बल्ख अभियान किया था शाहजहाँ ने कबीलों पर नियंत्रण करने के लिए। इतिहासकार बर्नी ने दिल्ली के सुल्तानों के अधीन भारत के शासन को वास्तव में इस्लामी नहीं माना है, क्योंकि बस बर्नी की बात हो रही है। इनकी एक रचना है तारीख़ फिरोज़शाही, जिसमें इन्होंने लिखा है कि सुल्तान ने मुस्लिम कानून के साथ साथ अपने स्वयं के भी नियम बना दिए थे, इसलिए इसे वास्तव वास्तव में इस्लामी शासन नहीं माना जाएगा। तो ऑप्शन होगा यहाँ पर सी। नेक्स्ट है, शासक किसको जिसको कश्मीर का अकबर कहा गया? तो जैनुल आबदीन को कश्मीर का अकबर कहा गया था, क्योंकि ये बहुत प्रतापी राजा था कश्मीर का। नेक्स्ट है, पानीपत का प्रथम युद्ध बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच कब लड़ा गया? तो ये युद्ध लड़ा गया था इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस में, और ये पहला युद्ध था बाबर का इंडिया में आने के बाद। और इसी में बाबर ने पहली बार तुगलमा नीति अपनाई थी, युद्ध नीति तुगलमा नीति, और इसी में तोपखाने का प्रयोग किया था। अपने विरोधियों के प्रति कठोर लौह और रक्त की नीति का पालन करने वाला शासक कौन था? तो इस शासक का नाम था बलबन। इसने लौह और रक्त की नीति अपनाई थी दुश्मनों के लिए। इसके अलावा दरबार में अपने एक प्रथा शुरू की थी जिसे कहा जाता था सिजदा और पैबोस की प्रथा। सिजदा और पैबोस की प्रथा बलबन ने शुरू की, रक्त और लौह की नीति भी इसने शुरू की। इसके अलावा इसने एक त्यौहार मनाना, एक उत्सव मनाना प्रारंभ कराया जिसे कहा जाता है नवरोज। नवरोज भी इसने शुरू करवाया था। नेक्स्ट है, सल्तनत काल में किस शासक ने पांच बड़े शहरों का निर्माण कराया था? तो इसका नाम था फिरोज तुगलक, जो तुगलक वंश से संबंधित था। इसने पांच प्रसिद्ध नगर बनवाए जिनका नाम है जौनपुर, फिरोजपुर, हिसार, फिरोजाबाद और फतेहाबाद। तो ये इसने बनवाए थे। इसके अलावा इसने एक, अ, अ, डिपार्टमेंट ऑफ चैरिटी शुरू किया था जिसे कहा जाता है दीवान खैरात भी इसने शुरू किया था, विधवा महिलाओं के लिए, लड़कियों के लिए, अनाथ महिला, अ, अनाथ लड़कियों के लिए। तो ये इसने काम किए थे अच्छे अच्छे कुछ। और इसके अलावा एक इसने दारुल सफ़ा नाम का एक हॉस्पिटल भी खुलवाया था। शासक एवं उसके द्वारा बनवाई गई राजधानी का सही मिलान कीजिए। राय पि-, अ, किला राय पिथौरा ये कुतुबुद्दीन ऐबक से संबंधित है। जहाँ पनाह ये मोहम्मद बिन तुगलक से संबंधित है। दीन पनाह ये हो-, हुमायूं से संबंधित है। सीरी किला अलाउद्दीन खिलजी से, अ, खिलजी से संबंधित है। तो यहाँ ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? C, three four two one. Next है, भक्त तुकाराम कौन से मुगल सम्राट के समकालीन थे? तो ये समकालीन थे जहांगीर के। ऑप्शन होगा सी। तुकाराम का जो समय था वो 1608 से लेके सोलह सौ उनचास तक था। तो इस टाइम पे जहांगीर भी था और, और शाहजहां भी था इसके बाद, जहांगीर के बाद। तो अगर ऑप्शन में जहांगीर के अलावा शाहजहां भी दिया हो तो दोनों सही हो, होगा। यहाँ पर जहांगीर भी सही होगा, शाहजहां भी सही होगा। शाहजहां ऑप्शन में नहीं, इसलिए जहांगीर। नेक्स्ट है, ऋग्वेद में जैन धर्म के किन दो तीर्थंकरों का उल्लेख है? तो इनमें से ऋषभ देव का उल्लेख है ऋग्वेद में और इसके अलावा अरिष्ट नेमी का उल्लेख है। ऋषभ देव और अरिष्ट नेमी, तो ऑप्शन होगा A, one and three. Next है, सूची वन को टू से सुमेलित करना है। प्रसिद्ध मंदिर और किस राज्य में स्थित है? विद्याशंकर मंदिर ये कर्नाटक में स्थित, स्थित है। राजा रानी मंदिर उड़ीसा में है। फिर कंदरिया महादेव का मंदिर कहाँ है? मध्य प्रदेश में। भीमेश्वर मंदिर है आंध्र प्रदेश में। तो यहाँ ऑप्शन कौन सा करेक्ट हुआ? Two four three one, option A. Jain दर्शन के अनु-, अनुसार सृष्टि की रचना एवं पालन पोषण, ये इसके आगे क्या होगा? तो ये सार्वभौमिक सत्य के आधार पर हुआ है। सृष्टि की रचना और पालन पोषण किसके आधार पर हुआ है? सार्वभौमिक सत्य के, अ, आधार पर हुआ है, ऐसा बोला गया है जैन दर्शनों में। निम्नलिखित नृत्यों में से किस एक में एकल नृत्य होता है? तो इनमें से उड़ीसी में एकल नृत्य होता है। ये सभी जो, ए, नृत्य हैं ये भरतनाट्यम है तमिलनाडु का, कुचिपुड़ी है आंध्र प्रदेश का, मोहिनीअट्टम केरल का, ओडिसी ओडिशा का। निम्नलिखित में से किसको यूनेस्को द्वारा अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के रूप में नहीं घोषित किया गया है? तो संकीर्तन को घोषित किया गया है, नवरोज को भी, कालबेलिया को। थेयाम जो है ये केरल का एक, अ, नाट्य कला है, इसे अमूर्त विरासत में नहीं डाला गया है। और इसके अलावा केरल की दो सांस्कृतिक, अ, अमूर्त विसा-, विरास-, विरासत घोषित किया गया है, कूटियट्टम, कूटियट्टम और इसके अलावा मूडियेट्टू, मूडियेट्टू।
तो केरल के इन दोनों को शामिल किया गया है अमूर्त विरासत में, थेयाम को नहीं किया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? अब्दुल रहमान, अब्दुल रहमान जो है यहाँ पे लिखा है हमीर रासो, तो ये पहला वाला गलत है। जो सारंग देव हैं उन्होंने हमीर रासो को लिखा है, यहाँ पे अब्दुल रहमान लिखा है, यही वाला गलत है। चंद्रबरदाई ने पृथ्वीराज रासो लिखा, जागनिक ने आलाकर्ण लिखा, नरपति नाल ने बीसल देव रासो लिखा है। हमीर रासो किसने लिखा है? सारंग देव ने। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे ब्लैक पैगोडा के नाम से जानते हैं? तो ब्लैक पैगोडा कहा जाता है कोणार्क के सूर्य मंदिर को, जो कि उड़ीसा में स्थित है। इसके अलावा सफ़ेद पैगोडा कहा जाता है जगन्नाथपुरी मंदिर को, जो कि पुरी में स्थित है, पुरी जिले में उड़ीसा के। और इसका निर्माण किसने करवाया था कोणार्क सूर्य मंदिर का? नरसिंह देव ने। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी गुफा त्रिमूर्ति के लिए प्रसिद्ध है? तो ये एलिफेंटा की गुफाएं त्रिमूर्ति के लिए प्रसिद्ध हैं, ये मुंबई के 10 किलोमीटर दूर स्थित है। नेक्स्ट है, भारतीय संस्कृति के संदर्भ में कौशेय शब्द संबंधित है। कौशेय किसे बोलते हैं? सिल्क को, ऑप्शन होगा सी। और ये कौशेय शब्द कब आया था? इसका प्रयोग किया जाता था गुप्त और गुप्तोत्तर काल में। कौन से अभिलेख में हर्ष द्वारा रचित पुस्तकों का वर्णन मिलता है? तो मधुबन प्लेट शिलालेख में गुप्त हर्ष द्वारा रचित पुस्तकों का वर्णन मिलता है। हर्ष ने कौन कौन सी पुस्तकें लिखी थी जो फेमस है? प्रियदर्शिका, रत्नमालिका और या और एक थी नागानंद। प्रियदर्शिका, रत्नमालिका और नागानंद। नेक्स्ट है, रत्नमालिका को रत्नावली भी लिखा रहता है। उत्तर प्रदेश में पूरा पाषाणकालीन सभ्यता के साक्ष्य मिलते हैं, कहाँ पे मिलते हैं? तो ये मिलते हैं उपर्युक्त सभी, बेलन घाटी में भी, चंदौली में भी, सोनभद्र में भी। नवीनतम साक्ष्यों के आधार पर भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम कृषि साक्ष्य कहाँ पर स्थित है? तो लहुरा देव, जो कि संत कबीर नगर उत्तर प्रदेश में स्थित है, यहाँ पे प्राचीनतम कृषि के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट है, जैन तीर्थ स्थल से संबंधित सही युग्म सुमेलित कीजिए। ऊपर वाले प्रश्न में यदि आपसे पूछा जाए कि लहुरा देव में किस चीज़ के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, तो चावल की खेती के। यहाँ पे नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में जैन तीर्थ स्थल से संबंधित सही युग्म कौन सा है? सही युग्म सुमेलित कीजिए। कौशाम्बी, ये छठे तीर्थंकर पद्म प्रभु से संबंधित है। श्रावस्ती तृतीय तीर्थंकर संभवनाथ से संबंधित है। महोबा जो है ये चौबीसवें तीर्थंकर की प्रतिमा है यहाँ पर। और अयोध्या ये प्रथम तीर्थंकर ऋषभनाथ से संबंधित है। तो यहाँ ऑप्शन ए होगा वन टू थ्री फोर। उत्तर वैदिक युग से संबद्ध अतरंजी खेड़ा से मृदभांड संस्कृतियों के अवशेष मिले हैं। किस चीनी यात्री ने अतरंजी खेड़ा का वर्णन दिया है? तो इनमें से ह्वेन सांग ने अतरंजी खेड़ा का वर्णन किया है अपनी पुस्तक सी यू की में। सी यू की इसकी पुस्तक है, उसी में इसने वर्णन किया है। इसने अतरंजी खेड़ा को एक नाम दिया जिसका नाम है पिलोशन। अतरंजी खेड़ा को पिलोशन कहा है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के झांसी जिले देवगढ़ का ऐतिहासिक महत्व क्या है? तो इसका ऐतिहासिक महत्व है कि यहाँ पे दशावतार दशावतार मंदिर है, जैन धर्म से संबंधित है। जैन धर्म के किस तीर्थंकर से? ऋषभदेव से, जो पहले थे। और इसके अलावा चंदेल शासकों के अभिलेख भी यहाँ से प्राप्त हुए, तो सभी सत्य, ऑप्शन होगा डी। काशी महाजनपद की राजधानी वाराणसी थी। काशी की स्थापना किसने की थी? इसकी स्थापना की थी दिवोदास ने, दिवोदास ने। और इसका उल्लेख कहाँ पे मिलता है? अथर्ववेद में। नेक्स्ट है, मध्यकालीन इतिहास में न्याय की जंजीर किससे संबंधित है? न्याय की जंजीर जहांगीर से संबंधित है, ऑप्शन होगा बी। इसने यमुना नदी के तट पे एक जंजीर बनवाई थी सोने की, जो न्याय चाहता था वो यहाँ पे फरियाद लगाता था। नेक्स्ट है, सिराजे हिंद का संबंध किससे है? जौनपुर से। जौनपुर को पहले सिराजे हिंद कहा जाता था। इसका जो स्थापना की थी वो फिरोज शाह तुगलक ने की थी अपने भाई मोहम्मद बिन तुगलक की याद में। मोहम्मद बिन तुगलक का बचपन का नाम था जौना खां, तो उसी नाम पे इसका नाम जौनपुर पड़ा। निम्नलिखित में से कौन फतेहपुर सीकरी के स्थापत्य कला का उदाहरण है? तो इसमें से सभी फतेहपुर सीकरी में स्थित है। सलीम चिश्ती का मकबरा, बुलंद दरवाजा, मरियम का महल, सभी। प्राचीन काल में नाट्यशास्त्र की रचना किसने की? भरत मुनि ने, ऑप्शन होगा बी। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं? एक तरफ पुस्तकों के नाम दिए हैं, दूसरी तरफ लेखक के नाम। आलमगीर नामा ये मोहम्मद काजिम की पुस्तक है, इकबाल नामा मोताबिद खान की, और फुतुहात आलमगीरी ईश्वरनाथ ईश्वरदास नागर की। तारीख़ अकबरी इसमें अबुल फजल लिखा, यही वाला गलत है। तारीख़ अकबरी की रचना की थी मोहम्मद आरिफ कंधारी ने। और ये अबुल फजल ने किसकी रचना की थी? अकबरनामा की, और आईने अकबरी जो कि अकबरनामा का ही पार्ट है उसकी रचना की थी। यहाँ ऑप्शन होगा डी। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए वक्तव्य में कथन एक को कथन ए, दूसरे को आर बोला गया है, इसमें बताना है कौन सा सही है। बलबन ने अपने शासन में शक्तिशाली शासन को शक्तिशाली बनाया और सारी सत्ता अपने हाथ में केंद्रित कर ली, तो इसमें ये वाला कथन जो है वो करेक्ट है। फिर है, इसने सिजदा और पैबोस प्रथा की शुरुआत की, तो ये भी सही है, लेकिन ये एक दूसरे की व्याख्या नहीं करता, इसलिए ऑप्शन होगा बी। नेक्स्ट है, मलिक काफूर ने दक्षिण भारत के आक्रमण के संदर्भ में कौन सा कथन, मलिक काफूर के दक्षिण भारत के आक्रमण के संबंध में कौन सा कथन गलत है? पहला कथन है, उसने तेलंगाना क्षेत्र पर आक्रमण किया, ये सही है। उसने उसका उसने लक्ष्य द्वार समुद्र पर आक्रमण किया, तो ये भी सही है। उसने द्वार समुद्र पर, कर्नाटक के द्वार समुद्र पर आक्रमण किया था। मदुरई तेलंगाना पर आक्रमण किया था। उसने मालाबार क्षेत्र पर आक्रमण किया, ये वाला गलत है। उसने मालाबार क्षेत्र पर आक्रमण करने का उसके कोई साक्ष्य प्राप्त नहीं होता। घरी और गृहकर लगाने वाला दिल्ली का सुल्तान कौन सा है? तो ये था अलाउद्दीन खिलजी, ऑप्शन होगा बी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य अकबर के एक आदर्श शासक के पक्ष में सही नहीं है? तो पहला कथन है प्रासकीय प्रशासकीय एकता एवं कानूनों की एकरूपता, ये वाला सही है। फिर है अकबर द्वारा सांस्कृतिक एकता का प्रयत्न, ये भी सही है। अकबर की धार्मिक नीति, ये भी सही है। इस्लाम धर्म को त्याग देना, ये वाला गलत है। इसने इस्लाम धर्म को त्यागा नहीं था, एक सभी धर्मों को मिक्स करके एक नया धर्म बनाने की कोशिश की थी दीन इलाही, लेकिन इसने इस्लाम का त्याग नहीं किया था। नेक्स्ट है, आईने अकबरी में पोलज शब्द का संबंध किससे है? पोलज शब्द का तो ये अकबर ने अपने सभी ज़मीन जो उसके क्षेत्र में आती थी उसे कुछ भागों में वर्गीकृत किया था, जिसमें पोलज, परती, कछार और बंजर ये सभी आते थे। तो ये एक तरह का भूमि कर से संबंधित भी है और भूमि जिस पर लगातार फसल उगाई जाती थी उसे पोलज कहते थे। जिस पे लगातार फसल उगाई जाती थी उसे पोलज कहते थे। तीसरा और चौथा दोनों करेक्ट है, ऑप्शन होगा बी। इसके अलावा परती किसे बोलते थे? जिसे उर्वरता बढ़ाने के लिए जो कुछ समय के लिए छोड़ दिया जाता है उसे परती बोलते थे। कछार बोलते थे तीन चार साल के लिए खाली छोड़ दिया जाता है वो वाला क्षेत्र कछार। बंजर जो पाँच या उससे ज़्यादा साल के लिए छोड़ दिया गया हो, खेती ना की गई हो। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए वक्तव्य में एक को कथन है दूसरे को आर कहा गया है। पहला कथन है, अकबर की मनसबदारी प्रणाली पश्चिम एशिया से ली गई थी। तो ये वाला गलत है पहला वाला, क्योंकि जो मनसबदारी प्रणाली ली गई थी ये मध्य एशिया से ली गई थी और ये मंगोलों की सेना से प्रभावित थी। अकबर की मनसबदारी व्यवस्था दशमलव प्रणाली पर आधारित थी, ये वाला करेक्ट है। पहला वाला गलत है, दूसरा सही ऑप्शन होगा डी। नेक्स्ट है, दिए गए कथन को पढ़कर सही विकल्प का चुनाव कीजिए। पहला है, मोहम्मद गोरी के सिक्कों पर लक्ष्मी की आकृति अंकित थी, तो पहला वाला करेक्ट है। फिर है, बाणभट्ट के हर्षचरित में मध्य भारत का वर्णन मुख्य रूप से मिलता है, तो ये वाला गलत है, इसमें मध्य भारत का वर्णन नहीं मिलता, ऑप्शन होगा ए, केवल एक सही है। बाणभट्ट के हर्षचरित में केवल उत्तर भारत का वर्णन मिलता है, जो नर्मदा के उत्तर वाला पार्ट था। नेक्स्ट है, अकबर के शासनकाल में निम्नलिखित घटनाओं में को कला काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो जजिया प्रथा की समाप्ति हुई थी पंद्रह सौ चौंसठ में। फिर इबादत खाने की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी पंद्रह सौ पचहत्तर में, फतेहपुर सीकरी में पंद्रह सौ पचहत्तर में। फिर मजहर पर हस्ताक्षर ये हुआ था पंद्रह सौ सेवेंटी नाइन, सेवेंटी नाइन में, पंद्रह सौ उन्यासी में। दीन इलाही की स्थापना कब हुई थी? बयासी में, पंद्रह सौ बयासी में। तो यहाँ पे पहले होगा वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, ऑप्शन होगा ए। ये सही क्रम है पूरा। नेक्स्ट है, सिर ए अकबर के लेखक कौन, के लेखक थे? तो सिर ए अकबर शीर्षक से दारा शिकोह ने रचनाएं की थी और इनका एक बहुत प्रमुख एक इनकी रचना है मजम उल मजम उल बहरीन। तो ये इसमें ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? ऑप्शन बी दारा शिकोह। जौनपुर सल्तनत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, सल्तनत का पहला शासक नासिरुद्दीन मोहम्मद शाह था, ये वाला करेक्ट है। फिर है, यह दिल्ली सल्तनत के अधीन था, ये गलत है, ये अपना स्वतंत्र शासन करता था। यहाँ सरकी वंश का शासन था, ये सही है। पहला और तीसरा सही, ऑप्शन होगा सी। निम्नलिखित को सही कालक्रमानुसार से निर्दिष्ट कीजिए। असीरगढ़ का युद्ध कब हुआ था? सोलह सौ एक में अकबर ने किया था, अकबर और मीरन बहादुर के बीच हुआ था। फिर तराइन का दूसरा युद्ध कब हुआ था? ये हुआ था ग्यारह सौ बानवे में, ग्यारह सौ बानवे में, पहला वाला इक्यानवे में, दूसरा वाला बानवे में। और पानीपत का तृतीय युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ इकसठ में, अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में। तो यहाँ सही क्रम क्या होगा? क्रम होगा टू वन थ्री, ऑप्शन होगा बी। पहले कौन सा आएगा? तराइन का दूसरा युद्ध जो कि ग्यारह सौ बानबे में हुआ, फिर असीरगढ़ का युद्ध जो सोलह सौ एक में हुआ, फिर पानीपत का तृतीय युद्ध सत्रह सौ इकसठ।
मराठा राज्य के अष्टप्रधानों के संदर्भ में ध्यान दें। अमात्य किसे बोलते थे? अमात्य बोलते थे वित्त और राजस्व मंत्री को। पंडित राव बोलते थे विद्वानों को, पंडित राव बोलते थे विद्वानों को, ये वाला गलत है। फिर सुमंत किसे बोलते थे? सुमंत विदेश मंत्री को बोलते थे, तो यहाँ पे ये भी गलत है, पहला वाला केवल करेक्ट है, ऑप्शन होगा सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, अंग्रेज यात्री पीटर मुंडी जहांगीर के काल में भारत आया, तो ये वाला गलत है क्योंकि जो पीटर मुंडी था ये शाहजहां के टाइम पे आया था, पहला गलत हो गया। विलियम हॉकिंस जहांगीर के समय में आया था, तो ये सही है। विलियम हॉकिंस और टॉमस रो भी जहांगीर के टाइम पे आया था। एंटोनियो मॉन्सेरोट, मॉन्सेरेट ये अकबर के समय में आया था, ये वाला सही है। दूसरा तीसरा सही है, पहला वाला गलत है। इसमें कौन सा कथन सत्य है पूछा है, ऑप्शन यहाँ पे, यहाँ पे होगा कौन सा कथन असत्य है, तो केवल पहला वाला असत्य होगा, ऑप्शन होगा सी। यहाँ पे असत्य कर लीजिएगा इसको, कौन सा कथन असत्य है, केवल पहला वाला असत्य है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित का सही कालक्रमानुसार चुनिए। पुरंदर की संधि कब हुई थी? सोलह सौ पैंसठ में, सोलह सौ पैंसठ में शिवाजी और जयसिंह के बीच में। गोलकुंडा पर अधिपत्य ये कब हुआ था? गोलकुंडा पर आधिपत्य तो सोलह सौ सत्तासी में, सोलह सौ सत्तासी में किसने किया था? औरंगजेब ने। बीजापुर पर आधिपत्य कब किया था औरंगजेब ने? सोलह सौ छियासी में, सोलह सौ छियासी में। तो यहाँ ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? One three two, option A. पहले मैं बीजापुर पे किया था, उसके बाद गोलकुंडा पे। सल्तनत काल में अलाउद्दीन खिलजी द्वारा बाजार नियंत्रण पद्धति का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसका मुख्य उद्देश्य था सैनिकों को सुविधा उपलब्ध कराने के लिए, ऑप्शन सी, जिससे सामान के जो दाम है वो कम हो और फिर सैनिकों को कम सैलरी में भी उनका काम चल जाए। मध्यकालीन इतिहास के संदर्भ में जिल्ले इलाही का संबंध किससे है? तो इसका संबंध है बलबन से। इसने एक, अम, उपाधि धारण की थी जिल्ले इलाही, जिसका अर्थ होता है ईश्वर का प्रतिबिंब। इसके अलावा, अ, इसने एक और उपाधि ली थी नियामत खुदाई। भारत में तुर्कों के विजयी होने के कारण क्या थे? भारत में तुर्कों के विजयी होने का कारण क्या था? तुर्कों की सामाजिक तथा संगठनात्मक श्रेष्ठता, ये सही है। स्थानीय भूपतियों एवं सरदारों का उदय, ये भी सही है। भारत, भारतीय शासक मानवीय एवं भौतिक संसाधन की दृष्टि से, दृष्टि से कमजोर थे, तो ये वाला गलत है। भारतीय शासक मजबूत थे लेकिन हार जाते थे क्योंकि स्थानीय और दूस-, बहुत बहुत से शासकों का, राजाओं का उदय हुआ। और इसके अलावा तुर्कों की सामाजिक और संगठनात्मक श्रेष्ठता भी थी। तो यहाँ ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? एक और दो, ऑप्शन बी। मंगोल सिंधु से आगे भारत आने में परहेज करते थे, क्योंकि क्यों परहेज करते थे? क्योंकि पहला है दिल्ली के सुल्तान केंद्रीकृत एवं शक्तिशाली थे, तो ये वाला सही है। फिर अब मंगोल इराक और ईरान में व्यस्त थे, तो ये ज़्यादातर उधर ही व्यस्त रहते थे, तो इधर आने का टाइम नहीं मिलता था, ये भी सही है। इनमें से कौन सा कथन असत्य है? कोई असत्य नहीं है, ऑप्शन होगा डी, कोई भी गलत नहीं है।
निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? एलोरा गुफा, ये शक शक वंश इसमें लिखा है तो ये गलत है, ये राष्ट्रकूट वंश से संबंधित है। कृष्ण प्रथम ने इसका निर्माण कराया था, तो पहला वाला गलत है। फिर महाबलीपुरम, इसमें राष्ट्रकूट लिखा है, ये पल्लव वंश से संबंधित है, नरसिंह वर्मन ने इसका निर्माण कराया था। फिर ये ये भी गलत हो गया है। मीनाक्षी मंदिर, ये किससे संबंधित है? पांड्यों से संबंधित है, यहाँ पे पल्लव लिखा है, ये भी गलत है। खजुराहो, ये चंदेलों से संबंधित है, ये वाला करेक्ट है, ऑप्शन होगा डी। शतपथ के संदर्भ में सही कथन पर विचार कीजिए। पहला, यह सामवेद का ब्राह्मण ग्रंथ है, ये गलत है, ये यजुर्वेद का ब्राह्मण ग्रंथ है। फिर है पुनर्जन्म के सिद्धांत का वर्णन यहाँ पर मिलता है, तो ये वाला करेक्ट है। उपर्युक्त में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें केवल दूसरा वाला सत्य है, ऑप्शन होगा बी। वैदिक संस्कृति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, पितृसत्तात्मक समाज, ये सही है। सिंधु नदी सबसे पवित्र थी, तो ये वाला गलत है। सरस्वती सबसे पवित्र नदी थी। नियोग प्रथा पाई जाती थी, ये सही है। पहला और तीसरा करेक्ट है, यहाँ पे ऑप्शन होगा बी। निम्नलिखित में से कौन सामवेद की शाखा नहीं है? तो इनमें से शौनक जो है ये सामवेद की शाखा शाखा नहीं है। इसके अलावा कौन कौन सी शाखाएं हैं सामवेद की? कौमुथमीय, कौथुमीय, ये या फिर इसे कौमीय लिखा है यहाँ पे। फिर रामायण, राणायनीय, राणायनीय, जैमिनीय और शौनक जो है ये अथर्ववेद की है, शौनक जो है ये अथर्ववेद की है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? मांडा, ये जम्मू कश्मीर में स्थित है, तो पहला वाला ही इनकरेक्ट है, ऑप्शन होगा ए। दायमाबाद महाराष्ट्र से संबंधित है। कालीबंगा ये राजस्थान से, राखीगढ़ी हरियाणा में है। सिंधु सभ्यता के संदर्भ में गलत कथन चुनिए। मातृ देवी की उपासना प्रचलित थी, तो ये वाला सही है। फिर है पशुपति शिव की पूजा कर, पशुपति शिव की पूजा की जाती थी, ये भी सही है। सिंधु घाटी के मंदिर तथा वर्तमान मंदिर काफ़ी मिलते जुलते हैं, तो यहाँ पे ये वाला गलत है। जो हड़प्पा सभ्यता के लोग थे वो मातृदेवी पशुपति शिव की पूजा करते थे और यहाँ से मंदिर का कोई साक्ष्य नहीं मिला, तो ऑप्शन होगा यहाँ पर सी। द्वितीय बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई थी? तो ये हुई थी कालाशोक के टाइम पे, ऑप्शन होगा बी। नेक्स्ट, महात्मा बुद्ध के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? उनका जन्म कपिलवस्तु में हुआ था, तो ये सही है, उनका जन्म कपिलवस्तु के लुम्बिनी में हुआ था। उन्होंने बोध गया में ज्ञान प्राप्त किया, ये भी सही है। वैदिक धर्म को अस्वीकार किया, आर्य सत्य का प्रचार किया, उन्होंने चार आर्य सत्यों का प्रचार किया, ये भी सही है। सभी सही ऑप्शन होगा ये। स्यादवाद सिद्धांत संबंधित है किससे? जैन धर्म से। अशोक के शिलालेख तेरहवें में के संदर्भ में विचार कीजिए। कलिंग युद्ध के संदर्भ में साक्ष्य इसमें मिलते हैं, ये वाला सही है। फिर है यह शिलालेख 300 ईस्वी के आसपास का है, तो ये वाला गलत है क्योंकि ये जो है ये दो सौ इकसठ ईसा पूर्व का है, दो सौ ईसा इकसठ ईसा पूर्व के बाद का इसमें वर्णन किया गया है, क्योंकि जो कलिंग का युद्ध हुआ था वो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व के दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में हुआ था। उसके बाद ये जब शिलालेख बना होगा तब इसका वर्णन किया गया होगा। तो पहला वाला केवल करेक्ट है, ऑप्शन होगा ए। नेक्स्ट है, यहाँ पे दो सौ इकसठ ईसा पूर्व की बात हो रही है। निम्नलिखित में गलत कूट चुनिए। चंद्र बरदाई, ये पृथ्वीराज रासो इनकी रचना है। पृथ्वीराज रासो ये चंद्र बरदाई की रचना है। नौषधीय चरित, नौषधीय चरित के लेखक कौन है? श्रीहर्ष। तो यहाँ मेरुतुंग लिखा, ये वाला गलत है, तो ऑप्शन यहाँ पे गलत चूज करना तो ऑप्शन होगा बी। दस रूपक ये धनंजय की है। प्रबोध चंद्रोदय ये कृष्ण मिश्र। नेक्स्ट है, पाल वंश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। गोपाल ने ओदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना की, ये वाला सही है। फिर है, पालों ने साहित्यिक विकास में समर्थन दिया, तो ये भी सही, दोनों सही, ऑप्शन होगा ए। नेक्स्ट है, चोल वंश की संस्कृति के संदर्भ में गलत कथन चुनिए। चोल कांस्य प्रतिमाएं संसार की सबसे उत्कृष्ट कांस्य प्रतिमाओं में गिनी जाती हैं, ये वाला सही है। दूसरा कथन है, बृहदेश्वर मंदिर भारतीय वास्तुकला का चरमोत्कर्ष माना जाता है, ये भी सही है। फिर है पन्न पोन रन, ये चोल वंश के तमिल साहित्यिक त्रिरत्न थे, तो ये वाला गलत है, ये कन्नड़ साहित्य से संबंधित है त्रिरत्न, पन्न पोन और रन। फिर है व्यापारी समूह को मणिग्रामम कहा जाता था, ये सही है। यहाँ पे ऑप्शन होगा सी, गलत चूज करना था। पल्लव वंश के संदर्भ में सही कथन चुनिए। पहला, ये वैष्णव धर्म के अनुयायी थे, तो ये वाला सही है। कैलाशनाथ मंदिर पल्लवों द्वारा निर्मित है, ये भी सही है। तो यहाँ पे दोनों सही है, ऑप्शन होगा सी, एक और दो दोनों। नेक्स्ट है, गुप्तकालीन प्रसिद्ध मंदिर एवं स्थान का मिलान कीजिए। मंदिर दिया है, स्थान के नाम। विष्णु मंदिर ये तिगोवा जबलपुर में स्थित है। फिर शिव मंदिर भूमरा मध्य प्रदेश से संबंधित है। पार्वती मंदिर नैना कुठार मध्य प्रदेश से। फिर दशावतार मंदिर ये देवगढ़ उत्तर प्रदेश से संबंधित है। यहाँ ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? A, two one three four. Next है, विजयनगर आने वाले विदेशी यात्री उनके शासन के शासन के संदर्भ में गलत युग्म चुनिए। अब्दुल रज्जाक ये देवराय द्वितीय के टाइम पे आया था। निकोलो कोंटी देवराय प्रथम के टाइम पे आया था। बारबोसा ये कृष्णदेव राय के टाइम पे आया था पुर्तगाल से, तो यही वाला गलत है, ऑप्शन होगा सी। डोमिंगो पायस ये कृष्णदेव राय के टाइम पे आया था। बारबोसा और डोमिंगो पायस दोनों कृष्णदेव राय से संबंधित हैं। सातवाहन युग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इनका विस्तार महाराष्ट्र से लेकर आंध्र प्रदेश तक फैला हुआ था, ये सही है। इनका जो विस्तार था वो महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक के क्षेत्रों में फैला था। शक सातवाहनों के सबसे बड़े प्रतिद्वंदी थे, ये भी सही है। गौतमी पुत्र सातकर्णी सातवाहन का महान शासक था, ये भी सही है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है? सभी सत्य है, ऑप्शन होगा सी। नेक्स्ट है, सल्तनतकालीन मंत्री और संबंधित विभाग में गलत युग्म चुनिए। तो आरिज मुमालिक ये किसे बोलते थे? सैन्य विभाग का प्रमुख होता था। दीवान इस्तिहाक ये पेंशन विभाग का प्रमुख होता था। फिर सद्र उस सुदूर ये धर्म विभाग का प्रमुख होता था, यहाँ पर विदेश लिखा, ऑप्शन होगा सी। दीवान खैरात ये दान विभाग से संबंधित था। नेक्स्ट है, विभाग एवं उसको बनाने वाला सुल्तान से संबंधित गलत युग्म चुनिए। दीवाने कोही ये मोहम्मद बिन तुगलक ने बनाया था। दीवाने अर्ज किसने बनाया था? बलबन ने। दीवाने मुस्तकराज अलाउद्दीन खिलजी ने। दीवाने खैरात को फिरोज शाह तुगलक ने बनाया था, यहाँ पे गयासुद्दीन तुगलक लिखा, ऑप्शन होगा डी। नेक्स्ट है, सूफी आंदोलन के संदर्भ में बासरा शब्द के बारे में गलत विकल्प चुनिए। पहला है ये इस्लामी सिद्धांत के समर्थक नहीं थे, तो ये वाला गलत है क्योंकि जो बासरा थे ये इस्लामी धर्म को मानते थे, इस्लामी जो कानून थे उनका पालन करते थे। एक थे बेशरा, ये बासरा एक थे बेसरा जो इस्लामी कानून को नहीं मानते थे। फिर है चिश्ती सिलसिले का संबंध बासरा से है, तो ये वाला सही है। यहाँ पे पूछा है कौन सा गलत विकल्प चुनिए, तो ऑप्शन होगा पहला वाला गलत है, ऑप्शन होगा ए। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश जैन विद्या शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है लखनऊ में, ऑप्शन होगा बी। इसकी स्थापना कब की गई थी? 1990 में। नेक्स्ट है प्रसिद्ध अटाला मस्जिद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह आजमगढ़ में स्थित है, ये वाला गलत है क्योंकि ये जौनपुर में स्थित है। फिर है इसका निर्माण इब्राहिम सरकी ने करवाया था, पहला वाला गलत हो गया, दूसरा वाला सही है, इसका निर्माण इब्राहिम सरकी ने करवाया था। उपर्युक्त में से कौन सा कथन सत्य है? केवल दो सत्य है, ऑप्शन होगा सी। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन मुगल काल के चित्रकार हैं? तो दसवंत, बसावन, महेश ये सभी मुगल काल के चित्रकार हैं, ऑप्शन होगा डी, सभी सही है। इन सभी का उल्लेख जो है आईना अकबरी में किया गया है। नेक्स्ट है सूची वन को टू से सम्मिलित करना है। सहेत महेत, सहेत महेत यहाँ पे श्रावस्ती होना चाहिए था, गोंडा बहराइच यहाँ पे लगाते हैं। भीतर गांव, भीतर गांव ये कानपुर में स्थित है। फिर भीतरी, भीतरी जो है गाजीपुर में है। अहिछत्र बरेली में। तो ये जो सहेत महेत वाला है इसको एक बार आप चेक कर लीजिएगा कौन सा करेक्ट होगा। यहाँ ऑप्शन है B four three two one. Next है उत्तर प्रदेश में मनाए जाने वाले कंपिल महोत्सव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है यह अयोध्या जिले में मनाया जाता है, तो ये गलत है, ये फर्रुखाबाद में मनाया जाता है कंपिल महोत्सव। इसका संबंध हिंदू मुस्लिम एकता से है, तो ये भी गलत है। ये एक तरह का धार्मिक सांस्कृतिक कार्यक्रम है और ये रामेश्वर नाथ और जैन मंदिरों में आयोजित होता है कंपिल पर्यटन उत्सव। तो यहाँ पे दोनों गलत हैं, ऑप्शन होगा डी। लोक कल नृत्य एवं संबंधित क्षेत्र मिलान करना है यहाँ पे। ख्याल नृत्य बुंदेलखंड से संबंधित है। फिर चरकुला ये ब्रज से संबंधित है। जोगिनी नृत्य ये अवध क्षेत्र से संबंधित है। फिर नटवरी ये पूर्वांचल के अहीरों द्वारा किया जाता है, ऑप्शन होगा यहाँ पर ए थ्री वन टू फोर। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? शंभू महाराज कथक से संबंधित है, खुर्शीद अली ख्याल से, लच्छू महाराज जो है ये कथक से संबंधित है, यहाँ हारमोनियम लिखा है, ये वाला गलत है, ऑप्शन होगा सी। अमजद अली खान सरोद से संबंधित है। उत्तर प्रदेश में जैन और बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध स्थान कौन सा है? तो कौशाम्बी दोनों का प्रसिद्ध स्थान है, जैन और बौद्ध। तो ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे आने वाले एग्जाम के लिए। वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगला जो पार्ट है वो अगले वीडियो में आएगा। टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे अगले वीडियो में। और ये पीसीएस अगले साल अगर आप UPPCS देना चाहते हैं उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है, और अभी RO ARO के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही। तो thank you so much for watching Breaktime Classes.